सागर में पिछले दिनों पड़ी कड़ाके की ठंड का असर अब खेतों में खड़ी फसलों पर दिखाई देने लगा है। दिन में ठंड की वजह से सबसे ज़्यादा असर छोटे हल्के फलदार पौधे जैसे मसूर, चना, सरसों, धनिया, मिर्ची, टमाटर के पौधों पर दिखाई दिया है। बाष्प जमने से पौधों की ग्रोथ रुक गई और अधिकांश जगहों पर पौधे ही सूख गए। फसलों में नुकसान को देख किसानों के चेहरों पर मायूसी छा गई तो अब सरकार से मदद की आस है। तुषार लगने के बाद फसलों के पौधों को हाथ में लेकर किसान प्रशासन को शिकायत करने पहुंचे। उन्होंने सर्वे कराकर मुआवजा देने की मांग की है। कृषि अधिकारियों का कहना है कि यहां से कुछ जगहों पर फसल सूखने से नुकसान होने की खबर आई है, लेकिन पाला पड़ने की वजह से ऐसा हुआ है अभी नहीं कह सकते हैं। सागर तहसील, बंडा तहसील, जयसिंहनगर, राहतगढ़, खुरई, देवरी से इस तरह के दर्जनों गांवों में किसानों को फसलों का नुकसान होने की खबरें सामने आई हैं और किसानों को अब अपना परिवार चलाने के लिए सरकार से मदद की आस है।
ज्ञापन दो का विषय को लेकर दो।
ये तुषार के लाने है फसलों के लाने चना मसूर और बटरी के लाने। वो मैं अपने मसानिया मनकापुर चौकी और भी आसपास के गांव में है बहुत जम के तुषार है।
कहाँ लगे? कैसों का नुकसान?
नुकसान बिल्कुल पूरा ही है सौ परसेंट नुकसान है।
तो का चाहत हो आप?
अभी को मुआवजा मिले पूरे किसानों के लाने। बहुत।
हम किसानों की सब ये मांग है कि तेईस चौबीस तारीख को पाला पड़ने से हम तुषार लग गया है। चना की फसल, मसूर की फसल, अरहर की फसल, गेहूं, सब्जियां, प्राय किसानों की सभी फसलें नष्ट हो चुकी हैं।
तो मांग क्या की है?
मांग ये की है कि किसी वरिष्ठ अधिकारी से जांच कराकर हम किसानों की मुआवजा राशि दिलवाई जाए।
कितने किसान होंगे जिनकी फसलें खराब हुई?
हम लोग हमारा प्राय पूरा गांव की तो ठीक है, आसपास के गांव की सब फसल नष्ट हो चुकी है।
जयसिंहनगर क्षेत्र में ऐसे कितने गांव होंगे कम से कम?
जैसनगर क्षेत्र में कम से कम बहुत संख्या में गांव हैं, आसपास के मतलब पचास गांव में जितने लंबी सफ़र में तो पाला पड़ा हुआ, सभी किसानों की फसलें नष्ट हो चुकी हैं।
सब्जी की।